हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुशार हर एक तिती और वार का विशेश महतो होता है। हिंदू धर्म में हर एक दिन किसी न किसी देवी देवता को जरूर समर्पित होता है। वार के अनुशार ही उस दिन विशेश पूजा अराधना की जाती है। शोम बार के दिन भगवान सिव को समर्पित होता है शोम बार के दिन भगवान भोले नात की विशेश रूप से पूजा करने का महतो होता है ऐसी मान्यता है शोम बार के दिन भोले नात की पूजा अर्चना करने पर ब्याक्ति को शभी तरह के शंकटों से मुक्ति मिल जाती है भगवान भोली नात की पूजा में जल चढ़ाना और फूल अरपित करना खास माना जाता है इस कारण से सोमवार के दिन भगवान सिव की विधी विधा से पूजन किया जाता है माननेता है कि ऐसा करने से घर में हमीशा सुख संभिधी बनी रहती है शोम बार के दिंग उत्तर दिशाकी और मूँ करके शिवलिंग की पूजा करना बेहद ही शुम माना जाता है शिवलिंग पर चंदन, अच्छत, बिल्लब पत्र, पुष्प, धतूरा, दूध और गंगा जल चढ़ाने से भगवान संकर जल्द परशन होते हैं और भक्तों की मनोकामनाएं पूरी करते हैं भगवान भोले नाथ को परशन करने के लिए मात्र एक लूटा जल्द ही काफी माना जाता है इससे भोले नाथ जल्द परशन होकर अपने भक्तों को शुक समरिधी का आशिरवात देते हैं आए जानते हैं दिन के हिशाब से भोले नाथ को जल अरपित करने पर क्या-क्या फायदे होते हैं शुमवार के दिन सिवलिंग पर जल्द चढ़ाने के लाव भगवान सिव को परशन करने के लिए शुमवार का दिन बहुत विशेश माना गया है शुमवार का दिन भगवान सिव को समत्पित होता है इस दिन सिवलिंग पर मात्र एक लूटा जल चढ़ाने मात्र शेही भोले नाथ प्रशन हो जाते हैं शुमवार के दिन सिव जी को अर्ग देने से सभी तरह की मनुकामनाय जल्द पूरी हो जाती है इसके अलावा मासिक सांती भी मिलती है भगवान शिव को परशन करने के लिए शुमवार के दिन महा मिर्तुन्जे मंत्र का जाब करना सबसे अच्छा उपाय होता है कई गंभीर बिमारियों, शंकटों और रुकावटों को दूर करने के लिए इस मंत्र का जाब बहुत ही असरदार माना गया है मंगलवार को शिवलिंग बर्चल चढ़ाने के फायदे सिवलिंग बर्चल चढ़ाने से ब्यक्ति को शभी देवी दीमताओं का आसिर्वात प्राप्थ होता है दोल होती है वहीं विवायक जीवन जीने वाली लोगों का जीवन शुक्ष और शांती दिर्भीता है गुरुवार के दिन सिवलिंग पर जल चढ़ाने के फायदे गुरुवार के दिन सिवलिंग पर जल चढ़ाने से ब्यक्ति को शिक्षा के छेतर में शफलता प्राप्त होती है इसके अलावा इस दिन सिवलिन पर जल अर्पित करने से घर में मौजूद बच्चों की आग्रता में तेजी आती है सुकरवार को शिवलिंग पर जल अरपित करने के फाइदे जो ब्यक्तिनियमी त्रूप से सुकरवार के दिन सिवलिंग पर जल चढ़ाता है उसको वैंबाहिक जीवर में खुश्यां पराप्त होती है और घर में होने वाले कलेश से छुटकारा मिलता है सनीवार के दिन जल चढ़ाने के फायदे शिप पुराम के अनुशार सनीवार के दिन जो भक्त भगवान शिव को एक लोटा जल चढ़ाता है उसे अकाल मिर्थु के भैसे छुटकारा मिल जाता है रवीवार के दिन जल चढ़ाने के फायदे रवीवार के दिन जो सिव भाक्त सिवली पर चल चड़ाता है भगवान सिव उसके उपर बहुत ही प्रशन होते हैं और इसके अलावा माता लक्षमी की विशीश किर्पा मिलती है और घर में धन की कोई कमी नहीं रहती है तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की ये जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले